फ्रेंड, आज है ट्वेंटी थर्ड जुलाई, तो चलिए देखते हैं आज का Current affairs. सबसे पहले देखेंगे कल का क्वेश्चन जो मैंने पूछा था। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनोग्रेट किया है प्राइम रेलवे प्रोजेक्ट जो कि 1110 करोड़ का है, कहाँ? तो ये इनोग्रेशन किया गया है, जी हाँ, गांधीनगर में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि गांधीनगर में first developed railway project start किया गया है और जिसके अंतर्गत प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने टू नए ट्रेन स्टार्ट किए हैं। कौन-कौन से? Gandhinagar Varanasi superfast express and Varita express. तो दोनों ही ट्रेन का नेम इंपॉर्टेंट है। अभी हाल में स्टार्ट किया गया है और यहीं पे एक फाइव स्टार होटल भी स्टार्ट किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं Current affairs सीरीज। आपका बहुत स्वागत है। Question number one, government of India had has extended the limit of stand up by. Government of India ने स्टैंड अप इंडिया का जो लिमिट है उसको बढ़ा दिया है, क्योंकि स्टैंड अप इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, तो गवर्नमेंट ने उसकी लिमिट बढ़ाकर उसे एक्सटेंड कर दिया है 2025 तक। अब सवाल उठता है स्टैंड अप इंडिया क्या है? स्टैंड अप इंडिया स्कीम एक स्कीम आया था जिसके अंतर्गत ये स्कीम स्टार्ट किया गया है 2016 में, और ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंतर्गत क्या है, ये स्कीम बैंक के लिए, ठीक है। बैंक को क्या करना होगा, बैंक को लोन देना होगा 10 लाख से लेके 1 करोड़ तक एटलीस्ट वन एससी कैंडिडेट को, शेड्यूल ट्राइब कस्टमर को या फिर किसी एक वीमेन को। और ये स्कीम हर बैंक ब्रांच में है। इसका पर्पस क्या है? पर्पस यही है कि मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस और ट्रेडिंग सेक्टर, इन तीनों को प्रमोट करना है। और एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम है जिसको ग्रीन फील्ड एंटरप्राइज प्रोग्राम के अंतर्गत रखा गया है। इसका नाम है स्टैंड अप इंडिया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि क्वेश्चन मैंने पूछा था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे एक्सटेंड किया है 2025 तक। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। A I F F male football player of the year award goes to. A I F F यानी यानी international football federation, male football player का अवार्ड दिया गया है संदेश जिंगन को। देखिए संदेश जिंगन जो हैं उनको मिला है ए I F F यानी international football federation men's football player of the year 2020-21 का अवार्ड। ये एक्चुअली ब्लू टाइगर टीम के साथ खेलते हैं और अभी हाल में फुटबॉल प्रीमियर लीग हुआ था, इसमें ये ब्लू टाइगर के सपोर्ट में या ब्लू टाइगर टीम के साथ खेले थे। तो याद रखिए इनका नाम संदेश जिंगन, जिनको A I F Men's football player of the year का अवार्ड दिया गया है। अगर हम लोग फीमेल की बात करें या विमेन की बात करें तो A I F F women football player of the year 2020-21 किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है बाला देवी को। बाला देवी का यहाँ पे पिक है, आप देख सकते हैं। तो बाला देवी बनी है women football player of the year. Question number three पे आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी काफ़ी न्यूज़ में है सुपर बीट, आपको बताना है ये क्या है। तो जी हाँ, ये है टेलीस्कोप। देखिए सुपर बीट यानी कि super pressure balloon borne imaging telescope. ये एक ऐसा टेलीस्कोप है जिसमें बैलून बने हुए हैं ताकि पिक्चर काफ़ी क्लियर आए। ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि ये टेलीस्कोप को सेटअप किया जा रहा है हम्बल टेलीस्कोप को रिप्लेस करके। हम्बल टेलीस्कोप काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है क्योंकि ये नासा का टेलीस्कोप है और ये लॉन्च किया गया था 1990 में और अब इसका समय ख़त्म हो रहा है और इसके जगह हम लोग रिप्लेस कर रहे हैं किसे? जी हाँ, और इसकी जगह हम लोग रिप्लेस कर रहे हैं सुपर बीट टेलीस्कोप को। क्वेश्चन नंबर फोर पे आएंगे। Recently Mekong Ganga summit held, which country is not its member? अभी हाल में मेकांग गंगा समिट हुआ, आपको बताना है कौन सी कंट्री इसकी मेंबर नहीं है। तो जल्दी से बताएं। इसके मेंबर नहीं है नेपाल। देखिए मेकांग गंगा समिट एक समिट है जिसके अंतर्गत सिक्स कंट्रीज आते हैं। कौन कौन सी कंट्रीज हैं देखते हैं एक बार। तो ये कंट्रीज हैं India, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam. तो ये सिक्स कंट्रीज़ के नाम आपको याद होने चाहिए। देखिए मेकांग गंगा प्रोजेक्ट एक्चुअली दो रिवर प्रोजेक्ट है। मेकांग रिवर जो चाइना से निकलती है, ओके, और गंगा जो इंडिया में बहती है। इन दोनों रिवर बेसिन पे काम करने के लिए एक ग्रुप बनाया गया है जिसका नाम है Mekong Ganga cooperation summit, cooperation group. और अभी हाल में eleventh Mekong Ganga cooperation summit हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आएंगे। Which journal has released a report that 1.2 lakh of children from India become orphan within a year is? अभी हाल में एक रिपोर्ट आया, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। इसमें ये बताया गया कि इस कोविड के सिचुएशन में अबाउट 1.2 लाख चिल्ड्रन जो हैं वो अनाथ हो गए हैं विद इन अ ईयर। तो ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ किया है? तो देखिए ये रिपोर्ट रिलीज़ किया गया है लैंसेट के द्वारा।
लैंसेट ने अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट रिलीज़ किया मार्च 2020 से लेके अप्रैल 2021, जिसके अंतर्गत पूरे वर्ल्ड में 10 लाख बच्चे ऑर्फेन हो गए हैं, यानी अनाथ हो गए हैं। सबसे ज़्यादा अनाथ कहाँ हुए हैं बच्चे? तो ये हुए हैं मैक्सिको, सेकेंड ब्राज़ील और थर्ड इंडिया। इंडिया में कितने? अभी बताया मैंने 1.2 लाख। तो 1.2 लाख बच्चे अनाथ हो गए हैं। इसको आप ज़रूर कोट करें अपने मेंस के आंसर में। क्वेश्चन नंबर 6 पे आएंगे। Recently UNESCO has remove the name of Liverpool from world heritage. अभी हाल में यूनेस्को ने लिवरपूल का नाम हटा दिया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। आपको बताना है लिवरपूल कहाँ है। इस तरह के कॉमन क्वेश्चंस आते हैं। तो ये है इंग्लैंड में। देखिए लिवरपूल कहाँ है, तो इंग्लैंड में है और लिवरपूल का नाम हटा दिया गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। क्यों हटाया गया है? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे फुटबॉल स्टेडियम बनाए गए हैं। क्योंकि लिवरपूल जाना जाता है फुटबॉल सेंटर के लिए और नए नए स्टेडियम बनने से अब वो हेरिटेज यानी पुराना साइट तो नहीं रहा, इसलिए यूनेस्को इसे हटा रही है। अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट साइट है जो कि इंडिया के हैं। इंडिया के जो इम्पोर्टेंट हेरिटेज साइट है उसमें कल्चरल हेरिटेज साइट है, नेचुरल हेरिटेज साइट है, मिक्स्ड हेरिटेज साइट है। तो इन सब का नाम याद होना चाहिए आपको। माउंटेन हेरिटेज साइट है। देखिए मिक्स्ड हेरिटेज साइट जो है इंडिया का केवल एक है और जिसका नाम है गाजी, जिसका नाम है कांगचेदोंगा नेशनल पार्क। तो याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सिक्किम में है ये पार्क। क्वेश्चन नंबर 7 पे आते हैं। Which city has included in urban landscape scheme of UNESCO? Urban landscape scheme है यूनेस्को का, इसमें कौन से दो भारतीय शहर को इंक्लूड कर दिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो वो शहर है ग्वालियर। देखिए ग्वालियर और ओरछा दोनों ही मध्य प्रदेश के शहरें हैं और इनको इंक्लूड कर दिया गया है अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट, जो कि यूनेस्को का प्रोजेक्ट है। अगर हम लोग भारतीय शहर की बात करें तो उसके अलावा इंडिया के अजमेर और वाराणसी भी इसमें इंक्लूडेड है। तो टोटल इसमें 8 शहर है जो कि साउथ एशिया के शहर हैं जिनको इंक्लूड किया गया है अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट, जो कि यूनेस्को का एक प्रोजेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। Who is recently included in Asia Book of Record for remarkable drawing of topographic picture? अभी हाल में एक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में एक आर्टिस्ट का नाम इंक्लूड किया गया है, वो कौन है?
देखिए, वो आर्टिस्ट हैं अरशद। अरशद जो कि केरला के वासी हैं, उनका नाम इंक्लूड किया गया है एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में। ये नाम इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि इन्होंने बहुत ही अच्छी पेंटिंग बनाई है। किसकी? ममूती की। ममूती कौन है? ममूती एक एक्टर है जिनका ये पिक बनाया गया है। और ये जो पिक है ना, ये टाइपोग्राफिक पिक है। अब टाइपोग्राफिक पिक क्या होता है? जिसमें टाइपिंग की जाती है। पिक ऐसा बनाया गया है टाइपिंग के साथ, तो उसको कहते हैं टाइपोग्राफिक पिक। और इसमें नाम आता है अरशद का, और इन्होंने वर्ल्ड में रिकॉर्ड बनाया है। एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में इनका नाम आया है। चलिए देखते हैं आज का सवाल, Who has developed beta titanium mixed element? काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है तो इसका आंसर आप दे सकते हैं। बीटा टिटेनियम मिक्स्ड एलिमेंट किसने डेवलप्ड किया है? और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much.